राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय बिहारी जी की, जय गिरिराज जी की। अध्यात्म मीडिया का चौरासी कोस ब्रजमंडल दर्शन का जो संकल्प चल रहा है, आज हम बहुत ही सुंदर स्थान पर पहुँचे हैं। वो स्थान ब्रज का एक केंद्र है, ब्रज के एक देवता हैं श्री गिरिराज जी महाराज। तो गिरिराज जी महाराज के परिक्रमा पर ही संकर्षण कुंड का दर्शन है, बहुत सुंदर और पौराणिक और ऐतिहासिक दर्शन है। तो यहाँ पर हमारे यहाँ के जो सेवायत पुजारी हैं वो भी हमारे साथ में हैं। तो पहले हम आपको दर्शन कराते हैं संकर्षण कुंड का, जो भगवान श्री कृष्ण की लीला स्थली रही है और इससे इसकी क्या महात्म्य है वो यहाँ के जो पुजारी हैं वो बताएंगे कि यहाँ की क्या महत्ता है। तो हम बहुत ही सुंदर रमणीक स्थान श्री गिरिराज जी महाराज के पावन तलहटी में हम विराजमान हैं। कैमरा पर्सन से कहेंगे एक बार आपको कुंड का दर्शन कराने के लिए और समीप आ जाएं। और इतना सुंदर मनोहर, क्योंकि भजन में भी गाते हैं, छठा तेरी तीन लोक से न्यारी है श्री गोवर्धन महाराज। तो गोवर्धन, और ऐसे भी मैं बताता हूँ कि ब्रज में भगवान श्री कृष्ण की पूजा तो होती है, लेकिन उन्होंने अपने बाल्यकाल में कभी पूजा नहीं करवाया। उन्होंने भी यही कहा कि भाई देवता तो हमारे गिरिराज हैं, और ये ब्रजवासी भी मानते हैं कि हमारे ठाकुर तो, हमारे देवता तो गिरि। तो ब्रज में ठाकुर जी ने भी कहा है कि ब्रज के देवता तो गिरिराज जी हैं और ब्रज की ठकुरानी श्री राधा रानी हैं और ब्रज के राजा दाऊ जी महाराज हैं। तो हम तो ग्वाल बाल हैं, सखा हैं, अपने ब्रजवासियों के संग डोलते हैं। तो आज हम पावन दर्शन चौरासी कोस ब्रजमंडल की जो पड़ाव है हमारी दर्शन की, आज हम हैं उपस्थित संकर्षण कुंड पे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अधिक से अधिक यह दर्शन कराएं ताकि लोग श्रद्धालु और आएँ और दर्शन आप घर बैठे कहीं भी कभी भी कर सकते हैं अध्यात्म मीडिया के साथ। आप देख रहे हैं संकर्षण कुंड, बहुत ही सुंदर, आपको गिरिराज जी महाराज का भी दर्शन हो रहा है। मैं कैमरा पर्सन से कहेंगे एक बार जूम करके आपको दिखाएंगे, क्लोज लेकर के कि आपको गिरिराज जी महाराज का दर्शन भी हो रही है। और सामने आप देख रहे हैं श्रीनाथ जी महाराज की मंदिर, जहाँ पर श्रीनाथ जी प्रकट जब हुए थे, महाप्रभु वल्लभाचार्य जी ने जब उनको प्रकट किया था, तो प्रकट होने के बाद सबसे पहला स्थान उनका यही हुआ, यही मंदिर में उनका मतलब विग्रह को विराजमान और यहीं उनकी सेवा चली और पुष्टि मार्गीय मर्यादा की परंपरा भी यहीं से शुरुआत हुई। तो हमारे साथ यहाँ के जो सेवाधिकारी हैं, पुजारी, वो यहाँ पर के जुड़े हुए हैं। हम आपको बुलाना चाहेंगे। यहाँ पर इनका नाम कन्हैया कौशिक जी हैं और ख़ास करके मेरा भी नाम कन्हैया है, इसलिए आज आपको बताएंगे ये कन्हैया कौशिक जी की ये गिरिराज जी की जो लीला है वास्तव में अद्भुत लीला है और यहाँ की जो महिमा है इसके बारे में आपको संक्षिप्त परिचय देंगे और बहुत ही सुंदर परिचय देंगे। आप संकर्षण कुंड का दर्शन कर रहे हैं। संकर्षण कुंड दान घाटी से जब परिक्रमा की ओर हम आगे बढ़ेंगे, जब परिक्रमा पड़ाव आरंभ होती है तो आगे बढ़ती है अन्योर। अन्योर गांव भी एक पौराणिक गांव है, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे थोड़ी देर में, लेकिन पहले आप संकर्षण कुंड के बारे में कन्हैया जी से बात करते हैं। राधे राधे।
जी, मेरा नाम कन्हैया कौशिक मुखिया जी है, जो कि यहाँ श्री संकर्षण दाऊ जी के मंदिर के हम पुजारी हैं, श्रीनाथ जी के मंदिर के मुखिया जी पुजारी हैं। यहाँ की कथा है, इस कुंड के बारे में हम आपको बताते हैं कि जिस समय भगवान ने गिरिराज जी पर्वत को उंगली पे उठा लियो तो गिरिराज जी उठावे की वजह से वो जगह है गई खाली, बिल्कुल जगह खाली हो जाने की वजह से वहाँ पे ग्वाल वाल ब्रजवासी गौएं जितने भी मोर पशु पक्षी जीव जंतु, इंद्र ने ऐसो प्रकोप कियो जल को कि आंधी तूफान मेघमालाएं जब सब आने लगी तो भगवान ने गिरिराज जी के नीचे सबकी रक्षा कर दी।
जी जी।
अब ऊपर से तो रक्षा हो गई, लेकिन जो जल को भाव नीचे की तरफ बह रहे हो वहाँ में सब ब्रजवासी ग्वाल बाल डूब रहे। अब डूबने लगे तो भगवान कृष्ण की तरफ सब ब्रजवासी देखने लगे, अरे लाला ऊपर ते तो तेने हमारी रक्षा कर दी, पर या नीचे ते हमारी रक्षा कौन करेगा, या में तो हम सब डूब जाएंगे। तो कृष्ण अपने बड़े भैया अपने बलराम जी को इशारा करते हैं, बोले दादा ये भारी पर्वत तो मैंने उठा रखो है, लेकिन ये जो जल आ रहे है या में हम सब डूब जाएंगे, या को कोई उपाय आप ही रचो, आप ही या को कुछ अ, संकट हरो। तो कहमे दाऊ जी ने गिरिराज जी के वहीं पे खड़े खड़े और शेष को बहुत बड़ो विस्तार बनाए के चारों तरफ या गांव के एक मेड़ बनाई आन्योर गांव की तरफ, और या मेड़ में चारों तरफ से वो पानी जो गिरिराज जी की तलहटी में अंदर जा रहे हो वो पानी या कुंड में एकत्रित कर दियो। और कुंड में जब एकत्रित है गयो तो दाऊ जी के ही नाम से या कुंड को नाम रखे गयो संकर्षण दाऊ जी।
मतलब भैया ने भैया ने अभी जो बताया मेड़, मैं आपको बताना चाहूँगा इन्होंने ब्रज भाषा में मेड़ बोला है, जिसको हमारे भाषा में क्यारी बोलते हैं, जैसे उसको बाउंड्री बोलते हैं, एक तरह से बाउंड्री, बाउंड्री वॉल उन्होंने बना दिया शेषनाग के द्वारा। तो उसके बाद यह बता रहे हैं कि नाम पड़ा।
हाँ, जैसे खेतों में वो बनाई जाती है ना, मेड़ बनाई जाती है, ऐसे ही वो गड्ढा गिरिराज जी की तलहटी में जो था उससे भी गड्ढा अधिक ये भगवान दाऊ जी ने अपने हल मूसल से कर दिया।
जी,
जो जितना बारिश का इंद्र का प्रकोप का जल बहता चला आ रहा था ब्रज में, वो सब इस संकर्षण कुंड में एकत्रित हो गया। तो उस समय इसलिए नाम पड़ा संकर्षण कुंड।
इसलिए नाम पड़ा इसका,
और दाऊ जी को वैसे पहले से ही संकर्षण कहते हैं, पहले से, क्योंकि रोहिणी जी के गर्भ में जब पधारे देवकी जी के गर्भ में से योग माया के द्वारा, तब भी नाम संकर्षण रखा गया, क्योंकि आकर्षण किया योग माया ने।
नाम है।
और
तो यहाँ पे कुंड का जो महत्व है, आचमन करने का, जल स्नान करने का क्या महत्व है?
जी जी जी, और यहाँ का भी नाम संकर्षण कुंड तभी से पड़ गया। यहाँ का आचमन करने का भाव है कि इन अगर गो गिरिराज जी की तलेटी में यानी गिरवर की परकम्मा देव, कुंड कुंड चरणामृत ल्यो, अपनो जन्म सफल कर ल्यो। जय यमुना श्री गोवर्धन नाथ, महाप्रभु श्री विठलनाथ। यानी गिरिराज जी की परिक्रमा करते हुए अगर तीर्थों में, कुंडों में आचमन किया जाए, मंदिरों में प्राचीन स्थलों का दर्शन किया जाए, तो कहते हैं परिक्रमा पूर्ण तरीके से पूर्ण, यानी तभी पूर्ण होती है जब इन तीर्थों का अच्छे से हम यहाँ के बारे में उनका सेवन करते हैं, दर्शन करते हैं। और बहुत विशेष जानकारी है, लेकिन संक्षिप्त होने के कारण आज आपको हमने इतना ही बताया है। बाकी इनकी लीला अनंत है और इनकी लीला का कोई पार नहीं है।
ये तो सही बात है, हरि अनंत हरि कथा अनंता। तो ये कन्हैया कौशिक जी हैं, यहाँ के मुखिया जी हैं, संकर्षण कुंड पे रहते हैं और मंदिर में भी पुजारी जी हैं। तो आप देख पा रहे हैं अध्यात्म मीडिया के माध्यम से जो ब्रज चौरासी को यात्रा चल रही है, आज का दर्शन पड़ाव है हमारा संकर्षण कुंड। और इस दर्शन को करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इष्ट मित्र बंधु बांधव सभी को आप यह शेयर करें ताकि गिरिराज जी महाराज का ये पावन अनमोल आप पुजारी जी के माध्यम से जो सुने हैं वो आप सबको दर्शन करा पाएँ। जुड़े रहिए कैमरा पर्सन चंद्र पराशर के साथ, कन्हैया पांडे, संकर्षण sankarshankund govardhan anyor के साथ। राधे राधे।